नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम एंड गाइस आप लोगों का स्वागत है एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। सो फ्रेंड्स, आज के इस वाले वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं कि यहाँ पर जो लोग gb whatsapp यूज़ करते हैं उन लोगों को पता है कि gb whatsapp पे बहुत सारे फीचर्स आपको मिलते हैं, बहुत सारे एक्सट्रीम लेवल के फीचर्स यहाँ पे मिलते हैं। बट कई बार क्या होता है कि आप जब भी कोई मॉडेड whatsapp यूज़ करते हो like G B WhatsApp, F M WhatsApp इस टाइप का, तो आप लोगों के सामने कुछ जैसे आजकल ये नया चल रहा है, you need the official WhatsApp account to use your account, तो आपको whatsapp ऑफिशियली डाउनलोड यहाँ पे करना पड़ेगा। ऐसे बहुत अजीब अजीब से एरर आपके सामने आ जाते हैं, कई बार प्रॉब्लम्स आपके सामने आती हैं। या फिर कई बार क्या होता है, आपका जो whatsapp अकाउंट है वो आपका बैन हो जाता है। इस तरीके से आप मेल करते हो, बाद में बाद में उसे ओपन करने की रिक्वेस्ट डालते हो whatsapp के लिए, और वो बहुत टाइम लेते हैं, मतलब उस टाइम तक आपका whatsapp आप यूज़ नहीं कर पा रहे, तो आपका प्रॉब्लम बहुत होती है। तो इससे बेटर ऑप्शन ये है कि आपका whatsapp बैन हो, उससे बढ़िया है कि आप अपने gb whatsapp को नॉर्मल whatsapp में ट्रांसफ़र कर लो। तो इसका बहुत सिंपल प्रोसेस है। जैसे मान लो कि मेरा जो whatsapp है यहाँ पे नया वाला बिल्कुल ब्लैंक है, मतलब अभी फ्रेश मैंने डाउनलोड ही किया है, तो मैं यहाँ पे अपना gb whatsapp का पूरा जितना भी मेरी चैट्स हैं, जितने भी मेरे डाटा है इतना whatsapp का, वो सारा का सारा मैं नॉर्मल में लेके जाऊँगा। सिंपली क्या करना है आपको, थ्री डॉट्स पे यहाँ पे क्लिक करना है, सेटिंग पे जाना है एंड यहाँ पे चैट्स पे जाना है एंड यहाँ पे चैट backup पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे कोई गूगल ड्राइव का फंडा नहीं है, कोई गूगल ड्राइव पे जाएगा या कुछ भी होगा, सिंपली जो भी backup है आपका इंटरनल स्टोरेज में सेव होगा। तो आपको सिंपली करना क्या है, जैसे मान लो कि यहाँ पर आपको जाना है अपने इंटरनल स्टोरेज में, तो यहाँ पे जाने के बाद आपको इंटरनल स्टोरेज में जाना है एंड यहाँ पर आपको एंड्रॉइड का फोल्डर मिलेगा। इसके बाद आपको जाना है यहाँ पे मीडिया में, मीडिया में जाने के बाद आपको सर्च करना है, यहाँ पे फोल्डर मिलेगा com dot G B WhatsApp का। सिंपली यहाँ पे इसे ओपन करो। ओपन करने के बाद यहाँ पे फोल्डर मिलेगा, अगेन ओपन करो एंड यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देंगे आपको बहुत सारे बैकअप्स के। तो यहाँ पे डाटाबेस का फोल्डर है जहाँ पे आपका जो backup बना है वो यहाँ पर आ चुका है। तो ज़्यादा चैट्स नहीं है, मेरी छोटी सी चैटिंग है। एंड आपको सिंपली करना क्या है, इस gb whatsapp के पूरे फोल्डर को यहाँ से कॉपी कर लेना है। कॉपी या मूव आप जो भी करना चाहते हो वो कर सकते हो। मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद आपको इसको पेस्ट करना है कहाँ पर, मैं आपको बताता हूँ। देखो इंटरनल स्टोरेज में जाओ एंड यहाँ पर जाने के बाद एंड्रॉयड में जाओ अगेन एंड यहाँ पे मीडिया में जाओ, तो यहाँ पे आपको फोल्डर मिलेगा कॉम डॉट whatsapp का। तो मेरा यहाँ पे कॉम डॉट whatsapp का फोल्डर बन चुका है क्योंकि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी whatsapp को डाउनलोड कर लिया है। आप भी इस तरीके से कर सकते हो एंड आपका यहाँ पे फोल्डर मिल जाएगा। सिंपली इसे ओपन करो। ओपन करने के बाद यहाँ पे इसे कॉपी here कर दो, मतलब कि पेस्ट कर दो। तो पेस्ट करने के बाद आपके यहाँ अपने फोल्डर आ जाएगा। सिंपली आपको इसको रीनेम करना है। रीनेम करना बहुत ज़रूरी है। सिंपली यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक करो, रीनेम कर दो। आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पे जी बी हटाना है, सिर्फ जी बी हटाना है, whatsapp का कुछ नहीं छेड़ना, सिर्फ जी बी हटाना है एंड डन। इसके बाद आपको यहाँ पे चेक कर लेना कि आपकी फाइल वगैरह आ चुकी है। अगर मिस हो चुकी है तो आप दोबारा से इसको कर सकते हो। वेल आपकी फाइल यहाँ पे मिस नहीं होती। अब आपको करना क्या है, सिंपली whatsapp ओपन करना है, यहाँ पर एग्री एंड कंटिन्यू एंड आपको यहाँ पे नंबर डालना है जो आपका gb whatsapp पे चल रहा था, मतलब कि जो आपने मूव किया है। तो यहाँ पर आप नंबर डाल दो। नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट करना होगा। नेक्स्ट करना है एंड यहाँ पे ओ टी पी वगैरह का प्रोसीजर होता है वो होगा। सिंपली यहाँ पे ओके कर देता हूँ एंड यहाँ पे ओ टी पी आएगा मेरे सामने।
तो यहाँ पर ओटीपी आ चुका है। फिलहाल ये मेरा जो ओटीपी है अलग, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी whatsapp चल रहा था उस तरीके से आया है। तो यहाँ मैं ओटीपी डाल देता हूँ। एंड ओटीपी डालने के बाद क्या होगा, यहाँ पे वेरीफाई हो रही है एंड यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन का कोड मांग रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे अप्लाई कर रखा है। तो ये मैंने डाल दिया एंड इसके बाद यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है एंड यहाँ पे डन। तो ये कुछ परमिशंस मांग रहा है कॉन्टैक्ट्स वगैरह की एंड यहाँ पे जो मेरा बैकअप है वो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पर आ चुका है, क्योंकि दो मिनट पहले ही बना है, चौदह एम बी का बना, छोटा सी चैट थी मेरी। एंड यहाँ पे मैं इसे रिस्टोर पे क्लिक करके यहाँ पे कर सकता हूँ। तो रिस्टोर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जब ये रिस्टोर हो जाएगा तो सिंपली नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपके नाम डालना है, नाम डाल सकते हो यहाँ पे। नेक्स्ट करेंगे, इनिशियलाइजिंग स्टार्ट हो चुकी है। एंड जब ये इनिशियलाइजिंग स्टार्ट खत्म हो जाएगी तो आपका पूरा चैट यहाँ पे आ जाएगा, मैं आपको दिखाया तो यहाँ पर। एंड ये यहाँ पे मैं बैकअप के लिए नेवर कर देता हूँ एंड नेक्स्ट। एंड यहाँ पे तो अगेन यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन कोड मांग रहा था, तो मैं डाल देता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पे कोड डाल देता हूँ। कोड डालने के बाद देखो मेरी सारी की सारी जो जितनी भी चैट्स थी उस टाइम पर वो सारी यहाँ पर आ चुकी हैं। एंड आप देख सकते हो यहाँ पर सारा चैट मेरा आ चुका है, जितना भी अंदर के स्टिकर्स वगैरह सब यहाँ पे लोड हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप अपने gb whatsapp से नॉर्मल whatsapp में इसे ट्रांसफर कर सकते हो। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलते रहिए guys. Thank you, thank you watching my video.